हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका फ्रेंड फिर से एक बार Samarpan Technical से, और आज का हमारा जो टॉपिक है वो ट्रांसफार्मर है। तो ट्रांसफार्मर के बारे में हम लोग जानेंगे। ट्रांसफार्मर के प्रकार, मुख्यतः प्रकार तीन प्रकार के होते हैं। पहला स्टेप अप, स्टेप डाउन और ऑटो ट्रांसफार्मर। तो हम लोग स्टेप अप की तरफ चलते हैं। स्टेप अप ट्रांसफार्मर क्या होता है उससे पहले magnetic field के बारे में हम लोग जान लेते हैं। मान लीजिए ये एक धातु है, लोहे की धातु है, ठीक है। मैं उतना तो लिख के आपको नहीं बता बताऊंगा, आप कहीं पढ़ सकते हैं। और इसमें अगर हम कोई तार लेते हैं, तार लेते हैं, ठीक है, तार लिए, उसके ऊपर में हमने लपेट दिया, बहुत सारा तार मैं लपेट रहा हूँ, लपेट रहा हूँ, लपेट रहा हूँ, इस तरह से लोहे के ऊपर मैंने लपेटा। तो wire का जो है दो छोर होगा, एक ये और एक ये। अगर इसमें हम लोग करंट डालते हैं, ठीक है, करंट डालते हैं, कोई भी वोल्टेज, बारह वोल्ट हो गया, पंद्रह वोल्ट हो गया, जो भी कुछ भी है, अठारह वोल्ट हो गया या ढाई सौ वोल्ट हो गया, बट ये सब करते समय थोड़ा सा सेफ्टी का ध्यान रखें, करना नहीं है, ये मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। तो ये जो लोहा का, जो ये लोहा था, इसमें क्या होगा, यहाँ पर जैसे हम लोग करंट डालेंगे तो इसमें एक magnetic field होगा। इसमें अगर आप लोहा सटाइएगा, देखिएगा कि ये मैग्नेट बन जाएगा, ठीक है। तो उसको होता है magnetic field बोलता है। अगर यहीं पर इस हम लोग लाइन तो इसमें डाले थे, इस, इस सब दोनों में लाइन डाले थे, और यहाँ पर अगर हम इस तरह से दो तार और लेते हैं तो यहाँ भी आप देखिएगा कि कुछ ना कुछ वोल्टेज यहाँ भी, यहाँ भी कुछ ना कुछ वोल्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से हमारा ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है। ये मैंने आपको यहाँ बताया। अब हम लोग चलते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की ओर। तो ये हमारा है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। इसमें क्या होता है कि हम लोग यहाँ पर वोल्टेज डालते हैं न्यूट्रल और फेस। यहाँ पर हम लोग मान लीजिए ढाई सौ डालते हैं तो इधर हमारा अट्ठारह वोल्ट प्राप्त होता है। मान लीजिए अट्ठारह वोल्ट है, इस वाइंडिंग पर निर्भर करता है, अठारह वोल्ट भी निकाल सकते हैं हम लोग, जो चाहे वो निकाल सकते हैं, ठीक है। उसका एक कैलकुलेशन है, वो कैलकुलेशन अगर समय कभी मिलेगा तो मैं बताऊंगा आप लोगों को। तो अब पहले आप समझ जाइए कि यहाँ पर हमने जो वोल्टेज डाला तो वाइंडिंग के अनुसार से यहाँ पर वोल्टेज निकलता है। इसमें क्या होता है कि प्राइमरी का वाइंडिंग ज़्यादा होता है और सेकेंडरी का वाइंडिंग कम होता है। तो इसको हम लोग कहते हैं, इस ट्रांसफार्मर को हम लोग कहते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। जिसमें हमारा क्या क्या होता है, यहाँ ज़्यादा वोल्टेज डलाता है पर इधर कम वोल्टेज निकलता है। ये ट्रांसफार्मर मुख्यतः हमारा जो है बैटरी चार्ज करने में यूज होता है प्लस में हमारा TV में भी यूज़ होता था पहले ब्लैक एंड वाइट में, आज के डेट में एम्पलीफायर में यूज़ होता है। प्लस में हमारा जो बूफर हो गया उसमें यूज़ होता है और बहुत बहुत जगह यूज़ होता है। ये ट्रांसफार्मर हमारा बहुत जगह यूज़ होता है, ठीक है। अब हम लोग स्टेप डाउन समझ गए, स्टेप अप, स्टेप अप हम लोग लेते हैं, ठीक है। तो स्टेप अप का जो हमारा होता है वो हमारा जो ये प्राइमरी हो गया और ये हमारा हो गया सेकेंडरी। तो प्राइमरी में अगर हम इधर वोल्टेज डालते हैं तो 12 वोल्ट मान लीजिए हम डाल रहे हैं, तो हमारा सेकेंडरी में कितना वोल्ट प्राप्त हो रहा है, 250 वोल्ट। तो इसको बोला जाता है स्टेप अप, मतलब हम लोग डाल तो इसमें ट्रांसफार्मर में कम रहे हैं, कम वोल्टेज, लेकिन हमारा इधर जो प्राप्त हो रहा है सेकेंडरी में जो प्राप्त हो रहा है वो ज़्यादा वोल्टेज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप 12 वोल्ट अगर डाल रहे हैं तो यहाँ ढाई सौ वोल्ट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगर 18 वोल्ट भी डालिएगा तो ये वाइंडिंग के अनुसार से कम बेसी होता है, ओके। ये ट्रांसफार्मर हमारा मुख्यतः inverter में और छोटा-छोटा मशीन होता है, जैसे पी एच एक्स मशीन हो गया, inverter हो गया, इमरजेंसी लाइट हो गया, वो सब जगह पर ये हमारा यूज होता है। स्टेप अप, जहाँ हम लोग 12 वोल्ट का बैटरी लगा करके इस साइड में उसको स्विचिंग कराया जाता है। वो स्विचिंग आप आगे समझिएगा कि कैसे होता है, और उसके बाद में हमारा सेकेंडरी तरफ ज़्यादा वोल्टेज प्राप्त होता है। अब इसके बाद हमारा तीसरा ट्रांसफार्मर होता है ऑटो ट्रांसफार्मर। ऑटो ट्रांसफार्मर मैं बता-, बताता हूँ। तो ये हमारा हो जाता है ऑटो ट्रांसफार्मर। अब ऑटो ट्रांसफार्मर का मतलब क्या होता है, बात को समझिएगा, ठीक है। ऑटो ट्रांसफार्मर उसे कहते हैं जिसमें हम लोग प्राइमरी और सेकेंडरी को बढ़ा घटा सकते हैं अपने हिसाब से। अगर हमारा मन है प्राइमरी को बढ़ाना है, सेकेंडरी को कम करना है, ठीक है। मान लीजिए कि हमको वोल्टेज प्राइमरी को बढ़ाना है और सेकेंडरी को कम करना है, तो वो हम यहाँ पर कर सकते हैं। मान लीजिए कि हम यहाँ से यहाँ तक ये ले लेते हैं प्राइमरी, ठीक है, और फिर यहाँ से यहाँ तक इसको ले लेते हैं हम लोग, यहाँ से यहाँ तक ये हो गया सेकेंडरी, ये हो गया सेकेंडरी। तब इसको क्या है कि इसको हम लोग बढ़ा सकते हैं, इसको यहाँ से फिर ये कनेक्शन को हम लोग चेंज कर सकते हैं यहाँ, फिर यहाँ से इसको कनेक्शन को फिर यहाँ कर सकते हैं। तो इस तरह से क्या होगा कि इसको हम लोग अगर आपस में चेंज करेंगे तो यहाँ सेकेंडरी का वोल्टेज हमारा चेंज होता है प्राइमरी, मतलब इसको हम लोग वोल्टेज यहाँ से कम भी कर सकते हैं और यहाँ से बेसी बेसी भी कर सकते हैं। मतलब ये ट्रांसफार्मर में स्टेप अप और स्टेप डाउन दोनों करने का दोनों का कार्य करता है ये, इसीलिए इसको ऑटो ऑटो ट्रांसफार्मर कहते हैं, ठीक है। अब ट्रांसफार्मर तो आप समझ गए होंगे, अब इसमें भी बहुत सारा ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर आप समझ गए होंगे, कुछ मैं ट्रांसफार्मर आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये जो ट्रांसफार्मर अभी हमारे पास में है, ये देखिए इधर इस दोनों टैपिंग में डाला जाता है 220 वोल्ट, और इधर जो हमारा निकलता है वो निकलता है 12, इसमें निकलता है 12 वोल्ट और इसमें निकलता है 12 वोल्ट, ये होता है जीरो, ठीक है। हाँ, बारह जीरो बारह, मतलब इसको बारह जीरो बारह ट्रांसफार्मर कहते हैं, ठीक है। इसका एम्पियर क्या है, वो एम्पियर भी लिखा हुआ रहता है, ये एक्चुअली लिखा हुआ इसमें नहीं है, ये दो एम्पियर का ट्रांसफार्मर है, ठीक है। तो इसका वाइंडिंग किस ढंग से है, इसका वाइंडिंग हो गया आपका, मैं समझा रहा हूँ दूसरा जगह पर है ना। इसका वाइंडिंग एक्चुअली क्या है, इधर से होगा, ये हमारा पतला तार का वाइंडिंग होता है और ये होता है ज़्यादा, है ना। और ये ट्रांसफार्मर का कोर हो गया, लोहा जो बीच में रहता है, लोहा के ऊपर में लपेटा जाता है, तो ये कोर होता है, छोटा छोटा लोहा मिला करके मोटा बनाया जाता है। और ये वाइंडिंग जो है एक्चुअली इस ढंग से है, यहाँ पर एक निकला और एक ट्रांसफार्मर एक कॉइल यहाँ से हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर 12 वोल्ट निकलता है और यहाँ पर 12 वोल्ट निकलता है, तो ये सब दोनों को आपस में जोड़ दिया जाता है जो कि जीरो हो जाता है, ठीक है। और ये हमारा हो जाता है 12 वोल्ट और ये हो जाता है 12 वोल्ट। अगर यहाँ से यहाँ तक अगर हम मीटर से नापते हैं दोनों जगह लगा करके कंटिन्यूटी को, मीटर मीटर से वोल्टेज को अगर हम लगाते हैं तो यहाँ से यहाँ हमारा 24 वोल्ट बताएगा, और जबकि यहाँ से यहाँ 12 वोल्ट होगा और यहाँ से यहाँ 12 वोल्ट होगा। इसका इस ट्रांसफार्मर को हम लोग यूज जो करते हैं बैटरी चार्ज करने में भी यूज़ कर सकते हैं इसको, और ये जो है बैटरी चार्ज करने में भी यूज़ होता है, प्लस में इसका ये जो ट्रांसफार्मर है ये हमारा एम्पलीफायर में लगा हुआ होता है, बूफर में भी लगा हुआ होता है, ठीक है। मैंने पहले बताया था आपको। अब ये हमारा हो गया ऑटो ट्रांसफार्मर, ठीक है। थोड़ा सा ये यही वो यंत्र है जिससे हम लोग इसके प्राइमरी और सेकेंडरी को घटा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इसको रोटरी स्विच बोला जाता है। ये कैसे काम करता है हम लोग आगे समझेंगे। रोटरी स्विच और स्विच का वीडियो में मैंने इसको बताया है कि ये काम कैसे करता है, ठीक है। इसमें एक तरफ ये देखिए, एक तरफ होता है कॉमन, ये हमारा कॉमन हो गया है ना, कॉमन होता है, और इसके और इधर से हम लोग को बढ़ाया घटाया जाता है इसको, इस वोल्टेज को बढ़ाया घटाने के लिए ये होता है, ये ऑटो ट्रांसफार्मर है, ठीक है। तो मैंने आपको ऑटो ट्रांसफार्मर दिखाया और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर दिखाया। स्टेप अप ट्रांसफार्मर मेरे पास अभी फ़िलहाल नहीं है, तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर जो है इन्वर्टर के अंदर मिल जाएगा आपको, वहाँ पर आप देख सकते हैं। यह छोटा इन्वर्टर हो गया पी एच एक्स वाला, थ्री सी एफ एल का जो होता है वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो मुझे लगता है कि आप लोग ट्रांसफार्मर के बारे में आज बहुत बढ़िया से समझे होंगे। और इसके बाद हम लोग समझाएंगे, अभी आप लोगों को समझाएंगे हम डायोड। डायोड के बाद में हम रेक्टिफायर बनाना सिखाएंगे। तो इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हमें डायोड के बारे में बताऊंगा और उसके बाद मैं रेक्टिफायर बनाना सिखाऊंगा। रेक्टिफायर में होगा half wave rectifier, full wave rectifier, bridge rectifier, ठीक है। तीन रेक्टिफायर के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को बताऊंगा। पहले डायोड के बारे में बताऊंगा, उसके बाद में रेक्टिफायर के बारे में बताऊंगा। इसी के साथ आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। जो लोग भी electronics सीखना चाहते हैं वो हमारे साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे हर वीडियो को देखने के लिए, नोटिफिकेशन के लिए लाइक करें, जिससे आपको नए नए वीडियो मिलता रहे और आपका एजुकेशन जो है वो भी आपको ज़्यादा बढ़े और आप electronics में अच्छा खासा तो नहीं पर घर का कार्य ज़रूर कर सकें, ठीक है। इसी के साथ इस वीडियो को मैं अंत करता हूँ। Thank you and धन्यवाद आप लोगों का।